Hello friends, welcome back my YouTube channel. Parijat harsingar का पौधा बहुत ही खूबसूरत फूलों वाला पौधा है फ्रेंड्स, और बहुत ही शुभ ये पौधा होता है। इसे घर में लगाने से जो वास्तु दोष होता है वो दूर होता है, और इसे लगाने से हरि जी की कृपा भी बनी रहती है हमेशा, नारायण जी की। तो इसे आप अपने घर में ज़रूर लगाइए। और एक ये मेडिसिनल प्लांट भी है, जड़ों से लेकर पत्तियों, फूलों, हर चीज़ में दवा के रूप में ये काम में लाया जाता है। तो बहुत ही खूबसूरत लगता है ये फूल, देख सकते हैं छोटे-छोटे कितने खूबसूरत लग रहे हैं, सारे गुच्छों में खिलते हैं। और ये रात में ही खिलते हैं फ्रेंड्स, और सुबह होते होते झड़ जाते हैं। तो ये बिल्कुल सुबह का नज़ारा है। तो देख सकते हैं कितने ढेर सारे गुच्छों में फूल आए हुए हैं। और इसे आप कटिंग से और सीड से दोनों तरह से लगा सकते हैं। और इसके फूलों में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छा लगता है जब ये खिलता है तो इसकी खुशबू जब आती है तो बहुत अच्छा लगता है। और रात में ही खिलता है, सुबह होते होते ये झड़ जाता है, धूप लगती है तो ये सारे फूल नीचे झड़ जाते हैं। तो इस समय हम ऐसा कौन सा पारिजात में खाद डालें फ्रेंड्स कि जिससे हमारे पौधे में लगातार फूल आते रहें और लगातार ढेरों सारी कलियां भी आती रहे और प्लांट में नए-नए ब्रांचेस आते रहें और फूल भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में खिले। तो आज मैं वही आप सबसे शेयर करूंगी कि इस समय नवंबर के मंथ में हम कौन सा खाद डालें अपने पारिजात हरसिंगार के पौधे में कि जिससे हम ढेरों सारे फूल अभी लगातार दिसंबर जनवरी तक ले सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ये प्लांट होता है, सीड से भी बहुत आसानी से लग जाती है और कटिंग से भी। तो मेरे प्लांट में देख सकते हैं ढेरों सारे सीड हर जगह बने हुए हैं। तो जो प्लांट हेल्दी रहता है फ्रेंड्स तो उसमें सीड बहुत जल्दी बनते हैं और हेल्दी सीड बनते हैं। तो देख सकते हैं हर जगह ही इसके सीड ही सीड बने हुए हैं, छोटे-छोटे बड़े-बड़े सारे बन भी रहे हैं। तो हर जगह ये सारे प्लांट में सीड मेरे बन रहे हैं। तो जो प्लांट हेल्दी होता है तो उसी में ये सारे सीड बनते हैं। तो कुछ पोलिनेशन की वजह से भी बनते हैं फ्रेंड्स, अगर पोलिनेशन नहीं होगा मतलब तितलियाँ भौरे अगर नहीं आएंगे तो, तो भी सीड नहीं बनते हैं। तो इसलिए आप ऐसी जगह पर रखिए जहाँ फूल हो आपके garden में, तो वहाँ रहेंगे तो ढेर सारे सीड बनेंगे। और सीड अगर आपको चाहिए तो आप इसको रख सकते हैं और मतलब आपके पास अगर पेड़ है तो आप ज़्यादा अगर सीड नहीं चाहते हैं तो उन सारे सीडों को हटा दीजिए, बस जितना चाहिए आपको उतने ही सीड अपने प्लांट में लगा रहने दीजिए। नहीं तो ये सीड जो होते हैं तो प्लांट में लगे रहते हैं फ्रेंड्स। तो ये प्लांट जो होता है पूरा फोकस अपना सीड को तैयार करने में ही लगाता है और फूल इसमें आना बंद हो जाते हैं। तो इन सारे सीडों को आप हटा दीजिए, इनके बीजों को। अगर बीज हटा देंगे तो प्लांट में आप ज़्यादा से ज़्यादा फूल अभी ले सकते हैं। अगर ये बीज बनने लगते हैं तो ये फ्लावरिंग करना कम कर देता है, तो सारा फोकस इसका सीड बनाने पे ही लगा देता है सा, सारा जोर। और जो भी आप इसमें खाद डालेंगे, न्यूट्रिशन डालेंगे तो ये फूल खिलने में कम और बीजों को तैयार करने में ज़्यादा लगाएगा। तो आप जितना बीज चाहिए उतने ही आप अपने प्लांट में रहने दीजिए और नहीं तो सारे बीज हटा दीजिए इसमें से, ताकि आपके प्लांट में लंबे समय तक ज़्यादा फूल खिले और कलियाँ ज़्यादा आएँ। तो हर जगह पर देख सकते हैं मेरे सारे ब्रांचेज में हर जगह सीड ही सीड, इसके बीज कितने ढेर सारे बने हुए हैं। तो आप अगर इसे हटा देंगे तो अभी फूल इसमें ज़्यादा खिलेगा और अगर सीड चाहिए तो आप रहने दीजिए। और अगर आपके पास प्लांट है तो आप इसके सीड को हटा दीजिए। तो हेल्दी सीड जो हो वही आप रखिए, अगर आपको और चाहिए प्लांट तो, नहीं तो सारे हटा दीजिए इसको। तो इसको मैंने कैसा कैसे घना बनाया है, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मैंने इसमें फूल पाए हैं, इसके लिए मैंने इस ये parijat के बारे में मैं इसमें तीन वीडियो और भी डाली हूँ। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं, पूरा वीडियो उसमें है। मैं अगस्त से लेकर अक्टूबर तक का वीडियो बनाई हूँ, हर महीने मैं कौन सा खाद डाली हूँ जिससे कि हमारे प्लांट में ढेरों सारे फूल और कलियाँ आई हैं और इतने हेल्दी सीड और इतने ढेर ढेरों सारे सीड मेरे पौधे में बने हैं फ्रेंड्स। तो आप मेरे पिछले वीडियो देख सकते हैं। तो आप ऐसा इस समय कौन सा खाद डालें कि जिससे लगातार आपके पौधे में फूल आए और कलियाँ आए ढेरों सारे। अगर आप harsingar parijat का पौधा गमले में लगा कर रखे हैं तो टाइम टू टाइम इसमें अगर आप fertilizer या कोई खाद नहीं डालेंगे, न्यूट्रिशन नहीं डालेंगे तो एक बार ही ये खिल करके ख़त्म हो जाएगा। तो लगातार फूलों के लिए आपको टाइम टू टाइम इसमें खाद और fertilizer डालनी पड़ेगी, तभी आप इसमें लगातार फूल पा सकते हैं और ढेरों सारी कलियां पा सकते हैं। तो अभी ज़्यादा लंबे समय तक अपने प्लांट में फूल लेने के लिए कौन सा खाद अभी डालें कि जिससे आपके प्लांट भी हेल्दी रहें और फूल ढेरों सारे आए, कलियां आए और प्लांट में नए नए ब्रांचेस भी आए। तो वही मैं आज आप सबसे शेयर करूंगी फ्रेंड्स। तो आप सब ज़रूर ये खाद अभी नवंबर के मंथ में डालिए तो आपके पौधे में अभी दिसंबर और जनवरी महीने तक आपके पौधे में ढेरों सारे फूल और कलियाँ ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपके पौधे में, गमले में जो भी घास है तो उसे निकाल दीजिए आप। तो मैं ये छोटे से ग्रो बैग में लगाई हूँ, पाँच किलो का जो आटे का ग्रो बैग आता है तो उसी में मैं लगाई हूँ। तो अगर ये ज़मीन में लगा हुआ होता है प्लांट तो बहुत बड़ा हो जाता है और इसमें कोई खाद या कोई लिक्विड fertilizer डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो वो ज़मीन से ही अपना सारा न्यूट्रिशन लेती रहती है और फ्लावरिंग अच्छे से करती है। तो जब हम ग्रो बैग या गमले में लगाते हैं तो इसमें अगर कोई खाद या fertilizer या न्यूट्रिशन नहीं डालेंगे तो ये फ्लावरिंग अच्छी नहीं करेगी। तो आपके भी अगर प्लांट में एक या दो बार ही फ्लावरिंग करके रुक गई है तो अभी ये खाद डाल देंगे तो आपके पौधे से लगातार अभी ढेरों सारे फूल और कलियाँ आएँगी। नहीं तो अगर नहीं डालेंगे तो फूल और कलियाँ नहीं नहीं आएँगी फ्रेंड्स, क्योंकि मिट्टी में हमारे जो हम ऊपर से डालते हैं न्यूट्रिशन, fertilizer, खाद, तो वही हमारे प्लांट को मिलता है। क्योंकि हम इसे छोटे से गमले में और कम मिट्टी में लगाते हैं तो इसे अगर नहीं देंगे तो ये फूल और कलियाँ नहीं आएँगी इसमें से। तो इसमें मैं कुछ कॉसमॉस के सीड भी डाल दी थी तो सब जर्मिनेट हो रहे हैं इसमें। तो इधर के मैं जो घास है वो नहीं निकालूँगी। तो जो भी आपके प्लांट, प्लांटर्स में घास है तो आप उसको पहले निकाल दीजिए और मिट्टी की हल्की सी गुड़ाई कर दीजिए और तभी अपने पौधे में खाद डालिए। तो बहुत अच्छे से ये वर्क करता है, एरेशन बना रहता है गुड़ाई करने से। और जो भी घास है उनको ज़रूर निकालिए, नहीं तो आप जो भी खाद या fertilizer डालेंगे तो सारा ये घास ही ले लेता है और बहुत तेज़ी से ये बढ़ने लगता है। तो प्लांट को कम मिलता है, घासों को ज़्यादा मिल जाता है फ्रेंड्स। तो इसलिए आप इसको निकाल कर के तभी डालिए। तो एक चम्मच बस ये डालना है आपको अपने parijat के पौधे में। इससे आप देखेंगे लंबे समय तक लगातार आपके पौधे में ढेरों सारे फूल और कलियाँ आती रहेंगी। तो ये है फ्रेंड्स सरसों की खली, उसका पाउडर बना करके आप तभी अपने पौधे में डालिए, या तो छोटे-छोटे टुकड़े भी इसके करके आप अपने गमले में डाल सकते हैं। तो लिक्विड भी बना करके डाल सकते हैं। एक चम्मच एक चम्मच ये लेकर के और पानी में मिला करके एक या दो दिन के लिए रख दीजिए, फिर उसके बाद अपने पौधे में डाल सकते हैं। लेकिन जो सूखा डालते हैं ना तो वो धीरे-धीरे ये अपना असर करता है, तो प्लांट में धीरे-धीरे मिलता है, तो लंबे समय तक प्लांट में फ्लावरिंग होती है पौधे में। तो इसलिए सूखा ही डालिए, क्योंकि लिक्विड होता है तो तुरंत वर्क करना शुरू कर देता है, और जो सूखा होता है तो हम पानी जैसे जैसे डालेंगे तो धीरे धीरे घुलता रहता है, तो वैसे उसको मिलता है न्यूट्रिशन, तो वैसे ये धीरे धीरे अच्छे से लंबे समय तक फूल फूल आएँगे, इसमें फ्लावरिंग करेगा। तो उसके बाद ये है केले के छिलके का लिक्विड बना करके मैं रखी थी पहले से ही, तो ये सारे इसमें भर करके, तो आपके पास केले के छिलके हैं तो उसका भी लिक्विड बना करके आप अगर डाल देंगे तो अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रही है, कलियाँ नहीं आ रही है, फूल खिलना बंद हो गए हैं, तो आप अभी ये fertilizer डालेंगे केले के छिलके का तो बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग के लिए तैयार होगा फिर से, अगर नहीं आ रहे हैं तो। तो ये है, इसमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है फ्रेंड्स, और सरसों की खली में एनपीके होता है भरपूर मात्रा में, तो हमारे प्लांट में ढेरों सारे फूल लाने में ये मदद करता है ये दोनों। तो एक कप मैंने ये पानी लिया है fertilizer और दो कप मैंने सादा पानी मिला करके तब इसमें मैं डाल दे रही हूँ। तो अब भी ये दो चीज़ डालिए और अपने प्लांट में, तो देखेंगे आपके प्लांट में ढेरों सारे फूल और कलियाँ फिर से आ जाएँगी और लंबे समय तक लगातार खिलती रहेगी। तो अभी ये डालिए आपके पौधे में दिसंबर जनवरी तक इसमें फूल ही फूल आएँगे। और बीजों को आप अभी हटा दीजिए, क्योंकि बीज बनाने में ज़्यादा ये फोकस करेंगे तो फूल खिलना कम हो जाएगा इसमें। तो बीज इसके हटा दीजिए, जितना चाहिए उतना ही रखिए, क्योंकि जो पहला फूल खिलता है तो उसके सीड थोड़ा हेल्दी रहते हैं, तो उनके सीड थोड़े अगर आपको चाहिए तो रख लीजिए, और नहीं तो जो बाद में सीड बनते हैं तो उनको सारे को हटाते रहिए, ताकि आपके प्लांट में लंबे समय तक फूल खिलते रहें। नहीं तो सीड में ही ज़्यादा ये जोर देते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो इधर देख सकते हैं फ्रेंड्स मेरे सभी प्लांट हैं। तो इधर देखिए ये मेरे एडेनियम कितनी अच्छे से इसमें भी ब्लूमिंग हो रही है। तो आप ये सरसों की खली और केले के छिलके का fertilizer ज़रूर डालिए इस समय नवंबर के महीने में। बस एक चम्मच सरसों की खली डालना है फ्रेंड्स, तो देखेंगे आपके पौधे में लगातार लंबे समय तक ढेरों फूल और कलियां आएंगी। तो इधर देख सकते हैं मेरे मैरीगोल्ड, जीनिया सभी में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है, सब फूल खिल रहे हैं। और जीनिया अब धीरे धीरे सूख भी रहा है, तो इसके सीडों के लिए मैंने इसको रखा है ताकि इसमें से जो बीज बन जाए तो इसको कलेक्ट करने के बाद मैं सारे प्लांट को हटा दूंगी। इधर देख सकते हैं मेरे गेंदे में कितनी अच्छी ब्लूमिंग सब हो रही है। तो चलते हैं friends, okay bye, happy gardening.